मशीनी जिन्दगी के दौर में जहां हर सू मफात और नफसानफसी की जंग जारी है वहीं ऐसे लोग भी हैं जो दूसरों की बेलास खिदमत के लिए जी रहे हैं कुछ मनफर्द कर रहे हैं ऐसी ही एक शक्सियत है शांदरी मुहम्मद अख्दर जानवरों की चर्बी से बनाया गया बायो डीजल जो डीजल इंजनों का मतबादल हयातियाती इंजन है जो रिवायती डीजल की निस्पत कम नुकसान दे फुजला चारी करता है यहां ये बात जानकर आपको खुशी होगी कि हमारे मुल्क में भी इस स्लसले में काम हो रहा है बैसी त्रैसी के नस्दीक जो है एटी थी में यहां मोटर वाइंडिंग की एक वर्गशाब खुली थी तो फिर वो काम करता रहा फिर सन पचासी में जो है चित्राल के एक दोस्ते उनके साथ कुई रिलेशनशेप हो गई दोस्ती होगी फिर उन्होंने मुझे चत्राल दावत दी तो उनके लिए मैं टर्बाइन लेकर गया चुकि वहां बिजली नहीं थी उन्होंने मुझे प्राब्लम बता दी थी फिर छोड़ी सी एक किलो वाट की टर्बाइन बना कर यहां से लेकर गया तो वहां विजट भी लिया और वो उस टर्बाइन के उस सारा दिन लगा कर वो चलूगी तो वो तज़रबा काम्याब रहा बायो डीजल पेट्रल डीजल का एक काबले तजदीद और माहौल दोस्त मतबादल है चोधरी अख्तर के मताबक यगाए की चर्बी, खुर्दनी और गेर खुर्दनी टेल और दीगर हयातियाती चिकनाईयों से तयार किया गया है बायो डीजल का आमेजा डीजल इंजन में अमूमी तोर पर किसी तर्मीम के बगएर ही इस्तमाल किया जा सकता है ये तरीका गुजिशता चंद बरसों से पूरी दुनिया में मतबादल तमनाई के तोर पर मकबूलियत हासल कर रहा है जिसके जर्ये जमीन को माहौल दुश्मन खलाज़त से इलावा फिजा को रिवायती गाड़ियों से खारिज होने वारे धुएं और जहरीली कैसों से महفوظ भी किया जा सकता है खासकर कि जीप का जो आपने एनिमल फैट का देखा है ये मेरा तकरीबान आखरी तेरवा था अभी तो मुर्णी साथ दे रही है तो इसका मैंने एक कताब में मैंने बढ़ा था ग्रेट सांटेस अफ दी वर्ले उसमें इसका वाला मुझे मिला था कि यह रहा जिस पंदे ने डीजल इंजन इजाद किया था उसका नाम था रोडॉलर डीजल ये जर्मन साइंसदान था तो यह उसका आइडिया था यह रहा मैं इसको एक इंजन जो है बगार स्पार प्लग के पिट्रॉल से आट गए मैं इस किसम का बनाना चाहता हूं उसको डीजल उसके जहन में नहीं था जब और उसमें देखा तो उसने चर्मी पर क्यूं नहीं कर सका म्यरे खाल में उसकी इंकारिजमेंट सही नहीं होई थी तो पिर उसने इसका काम झोड़ दिया तुब है तो मेरे खिखिया वर दूनिया गर चर्मी पर क्यूंदा यrees है या इसके गरीबा कुछ डीजल मलाकर कामयाबी असल कर चुके हैं, लेकर मैंने अलहम्दुल्ल्ह बगार किसी कैमिकल के और बगार डीजल के मलाए खालत शर्वी आज आपने देखे हैं, आपके सामने मैंने डाली हैं, तो इस पर ये इंजन चलाकर मैंने तेरवा किया, जो के कामयाब रहा, दुनिया के कई साइंस्तान इस पर काम कर रहे थे, मगर कोई खातरखा कामयाबी ना मिलने के बाइस, इन मनसूबों पर काम रोक दिया गया, मगर चौधरी अखतर वो शक्सियत हैं, जिन्हों ने इस पर ना सिर्फ कामयाबी हासिल की, बलके अपनी तहकीक मे नाम भी कमाया, बायो डीजल की खास बात ये है कि इसमें पेट्रोलियम या कोई दीगर फौसल फियूल शामिल नहीं है, इसमें थोड़ी बहुत रदो बदल करके या जूं का तूं रखते हुए बखूबी इस्तमाल किया जा सकता है, बायो डीजल रवायती इंधन के साथ बलेंड करके भी इस्तमाल किया जा सकता है, माहिदीन का कहना है कि दोनों सूरतों में खतरनाक अज़जा के खराज में वाज़े कमी की जा सकती है, चौदी अखतर की इस तहकीक में जो वक्त लगा, इसमें कई बार इन्हें मुश्किलात भी पेशाई, मगर इन्हों ने प्रबलम पेशा रही थी, नुकसान हो रहा था, नोजल का, डिलिवरी वाल का, पलेंजर का, इन चीजों का नुकसान हो रहा है, फिर जाकर दस साल के बाद जब उसकी बदोलत जो है, फिर यह 100%, बलगे 90% ही हो चुकी है, अभी भी 2% इसमें कमी है, माहरीन का कहना है कि बायो डीजल से बेशुमार फबाइद हासल किये जा सकते हैं, और इसका सबसे बड़ा फाइदा तो यह है, कि इसे पहले से मौजूद इंजिनों और फ्यूल इंजेक्शन आलात के साथ इस्तमाल किया जा सकता है, इसके लिए किसी रदोबदल की जरुर मुलक के बड़े और नामबर इधारों ने चौजरी अख्तर की इस इचाद में बढ़ चड़ कर मौवनत की तालीम मैंने जो बन्यादी है वो असल नहीं कर सकी, आफ़ा सैमन तालीम है मेरी अंटरमिडल यह नहीं है पर बाद में जब कारोबार में रिसर्च में आगे बढ़ता गया तो मुझे तालीम की जड़ूरत पढ़ी फिर मैंने कताबों का सारा लिया फिर युनवस्टियों का लिया जो युनवस्टियों के प्रोफेसर अगरात, उनके साथ रिलेशनशप रख़़ी फिर वो क्या करते है अपने students को चो final year के project देते हैं वो मेरे पास refer करते हैं मैं उनको मेकेनिक आले और प्रिक्टिकली करके बगार मजदूरी के उनको दे देता हूं फ़र मुझे जो कलकुलेशनों की अदाद और शमार की जब दरूरत पढ़ती है या गुट टेस्ट वगार दरूरत पढ़ती है तो वही प्रोफेसर यही यूनिवस्टिया वो फ्री आफकास्ट इनके दर्वाज़े जो है मेरे लिए वो खुले हुए है इसमें एक जजबा था कि दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करना है कुछ कर गुजरना है जिससे इस मुल्क में रहने वालों को भी फकर हो इसलिए अपने तरज जिन्दगी को बदला चौदरी अख्तर ने और आज इनकी तहकीक को पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है किसी चीज़ का एंड उड़ना चाहते हैं किसी चीज़ को मुन्तुकी अंजाम तक पहुचाना चाहते हैं तो ये जो दुन्यावी रिलेशनशेप है ये आपको फत्म करने पड़ेगी आपको पूरी तवज़ आर और इंडी पर आपको देनी पड़ेगी तो यही महनी भी क कुछ किताबें ऐसी हैं जो के इंजिनिंग का शाकार हैं तर्बाइनों की हैं या इसके सुन की मेकैनिकल इंजिनिंग की हैं अलेक्टिकल की हैं अर्दू इसमें कम मिलती हैं अंग्रेजी है फिर वो अंग्रेजी के किताबें भी कुलेट कर लेता हूं लेरी फिर कुछ थोड सबकों पर दोड़ती इस मुनफरत एजात को पाकिस्तान के लिए एक बड़ी खामियाबी खरार दिया जा रहा है और इस कामियाबी पर चौदरी अख्तर को कई बार इनामात और एजाजाजाद से नमाजा गया मगर ये चाहते हैं कि इनकी इस तहकीक से मुलक को ज्यादा से ज्यादा हो ज्याब हो चुकी है इसको किसी सरकारी अदारे में जाना से यह गाडियों का बढ़ता इस्तमाल महौलियाती आलूदगी बढ़ने और जमीन के वसाइल खत्म होने की एक बन्यादी वज़ा है फिजाई आलूदगी को कम करना साइंसदानों के लिए एक बड़ा चैलेंज है और इसी बन्यादी फलस्फे पर हर जगा काम हो रहा है साइंसदानों को इस चैलेंज की बदालत मतबादल एंधन तयार करने की तरहीब मिलती है जिससे ना सिर्फ नए इंधन जराय का आगाज होगा बलके खुदरती वसाइल की खपत भी कम होगी ऐसे में वायो डीजल से चलने वाली गाड़ियां फिजा के लिए किसी नेमत से कम नहीं चौदरी मुहमद अख्तर और इन जैसे नायाब हीरे हैं जो ना मसाइद हालात और महदूद वसाइल के साथ इस जदीद और मुश्किल तरीन फील्ड में मुलकों का नाम रोशन कर रहे हैं अब सिर्फ जरूरत है तो इस अमर की के हम सब मिलकर इनका साथ दें ऐसे ही चराख से चराख जलते चले जाएं तो ही घुप अंधेरों से ताबनाक उजाला फूट सकता है